नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में Digi Yatra ऐप के बारे में जानकारी देने वाले हैं। भारत सरकार के द्वारा इस ऐप की शुरुआत इसलिए की गई है ताकि भविष्य में लोग बिना किसी डॉक्यूमेंट के, बिना किसी आईडी प्रूफ के आसानी से डोमेस्टिक फ़्लाइटों में Travel कर सकें। जी हाँ दोस्तों, यदि आप आगे आने वाले समय में आप Travel करना चाहते हैं तो अब आपको अपने साथ कोई भी आईडी प्रूफ रखने की ज़रूरत नहीं रहेगी। यदि आपके पास Digi Yatra ऐप है और Digi Yatra ऐप में आपने रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो आप बिना किसी डॉक्यूमेंट के आसानी से फेशियल रिकॉग्निशन के माध्यम से Travel कर पाएंगे। इसकी शुरुआत इस समय भारत के कई सारे एयरपोर्ट पर हो चुकी है और दिसंबर महीने से इसकी जो शुरुआत है वो नई दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पूरी तरीके से होने जा रही है। और अब टर्मिनल थ्री से जो लोग भी Travel करेंगे नई दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट से, वो सभी लोग Digi Yatra ऐप के माध्यम से Travel कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर बात करते हैं कि यदि आपको नहीं पता कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है, यानी कि आप ये जानना चाहते हैं कि Digi Yatra ऐप का इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं, सो इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाकर ये ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर भारत सरकार ने एक मोबाइल ऐप बना दिया है और इस मोबाइल ऐप को सबसे पहले आपको डाउनलोड करना है। उसमें जाकर आपको अपना नाम और बाकी रजिस्ट्रेशन के जो भी डिटेल्स हैं वो पूरे करने हैं। इसमें आधार बेस आपका ऑथेंटिकेशन होगा, जिसमें आपके पास ओटीपी आएगा, उसके माध्यम से एक बार आप अपना रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। सो उसी ऐप में आपको अपना फेशियल रिकॉग्निशन भी रजिस्टर करना पड़ेगा, यानी कि आपको पूरी तरीके से उस ऐप को पूरी तरीके से रजिस्टर कर लेना है। एक बार ये प्रोसेस पूरा हो जाता है तो फिर आप देश के किसी भी एयरपोर्ट पर Travel करते हैं और वहाँ पर यदि Digi Yatra ऐप की सुविधा उपलब्ध है तो आपका फेशियल रिकॉग्निशन ऑटोमेटिक हो जाएगा और आप बिना किसी डॉक्यूमेंट के, बिना किसी लाइन के आसानी से अपना डॉक्यूमेंट दिखाए बिना ही Travel कर पाएंगे। सो ये सुविधा जो है इस समय Delhi Airport पर शुरू हो चुकी है। इसके साथ साथ बेंगलुरु और बनारस एयरपोर्ट ने भी इसकी शुरुआत करने की घोषणा कर दी है और बहुत ही जल्दी देश के सभी एयरपोर्ट पर इस तरीके की सुविधाएं शुरू होने जा रही है।